Hello दोस्तों, फिर से एक नया वीडियो पे आपका स्वागत है। दोस्तों आप देख रहे हैं technical extension, मैं हूं आपका दोस्त Subrata. दोस्तों गूगल मैप आप लोग सब यूज करते हैं, लेकिन गूगल मैप से कैसे आप लोग आपका फ्रेंड्स के साथ या आपका फैमिली के साथ लोकेशन शेयर कर सकते हैं, उसके ऊपर ये वीडियो है। अगर आपको ये पता है तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं। जिन लोगों को पता नहीं है, रिक्वेस्ट से ये हम वीडियो बना रहे हैं। कुछ कुछ लोगों का रिक्वेस्ट आया था मेरे पास कि गूगल मैप से कैसे लोकेशन शेयर किया जाता है, इसीलिए ये वीडियो है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों यह है मेरा मोबाइल स्क्रीन। सबसे पहले चलते हैं, ओपन कर लेते हैं google maps को। google maps ये ओपन हो चुका है आपके सामने। तो हमको जो करना है, यहाँ पे लोकेशन को ऑन कर देना है। मेरा जो यहाँ पे लोकेशन है, लोकेशन को ऑन कर देना है। लोकेशन ऑन करके रखते हुए आप लोग google maps पे जाएं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो प्रोफाइल पिक्चर दिख रहा है उसके ऊपर टैप करना है। उसके साथ आपको location sharing ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। मैप के नीचे में मेरा दो दोस्त आ गया, जो दोस्त का कंटेक्ट दिख रहा है, देवांजन और शांतनु बोल के, ये दोनों के साथ मैंने कुछ देर पहले एक लोकेशन शेयर किया था, इसलिए ये दिख रहा है। तो अभी आपको दिखा रहा हूं कि कैसे आप आपका लोकेशन शेयर कर सकते हैं आपके दोस्त लोगों के साथ, या मैं दूसरे किसी दोस्त के साथ शेयर करके दिखा रहा हूं। तो चलिए मैं करता हूं न्यू शेयर। न्यू शेयर करने के बाद आप देखिए यहाँ पे पहले आ रहा है टाइम, आप कितने टाइम तक आप शेयर करना चाहते हैं। तो जैसे देखिए फॉर वन आवर अनटिल 9:56, अभी जैसा और 8:56, एक घंटे के लिए आप शेयर कर सकते हैं। इसको आप बढ़ा भी सकते हैं। यहाँ पे देखिए प्लस आइकन है, इसे आप बढ़ा सकते हैं, 3-4 घंटा के लिए भी कर सकते हैं या तो एक घंटा के लिए भी कर सकते हैं। और यहाँ पे है until you turn this off, यानी आपका लोकेशन अगर आप ऑफ कर देंगे मोबाइल पे तो उनका लोकेशन दिखना भी बंद हो जाएगा। मतलब आपका दोस्त आपका लोकेशन नहीं देख पाएगा अगर आप कभी भी लोकेशन ऑफ कर दिए तो। तो हम ये फॉर वन आवर टू आवर जो है हम इसको फोर आवर्स के लिए कर देते हैं और दूसरे किसी के साथ हम शेयर करने का कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे मेरा यहाँ पे दोस्त है, तो यहाँ पे जो जिसके साथ हम शेयर किए थे उसके ऊपर ही हम टैप करते हैं ताकि आपको समझ में आए। यहाँ पे देखिए एक आइकन दिख रहा है यहाँ पे मैप का, और यहाँ पे मैप का आइकन नहीं दिख रहा है, यानी ये देवांजन बोल के जो मेरा दोस्त है वो मैप यूज़ नहीं कर रहे हैं, इसीलिए उसके प्रोफाइल पिक्चर के ऊपर कोई आइकन नहीं है मैप का। और ये देखिए शांतनु बोल के मेरा जो दोस्त है उसके ऊपर देखिए एक मैप का आइकन दिख रहा है। इस, इसका मतलब ये है कि ये मैप यूज़ करता है। तो इसके ऊपर हम टैप करते हैं। टैप करने के बाद यहाँ पे आपका शेयर बटन मिल जाता है। यहाँ पे आप शेयर पे क्लिक करें तो उसके साथ शेयर होना शुरू हो जाएगा आपका लोकेशन। ये देख पा रहे हैं आप यहाँ पे शांतनु बेताल जो नाम है इनका, इनका जो एक्टिव दिखा रहा है। तो इसके ऊपर क्लिक करने से आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, एक not sharing with you request, यहाँ पे इसका मतलब हो गया कि आप उनके साथ जो आपका लोकेशन शेयर किए वो शांतनु आपके साथ यानी मेरे साथ कोई भी लोकेशन शेयर नहीं कर रहा है। आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तब जाके शांतनु का आप देख पाएंगे, शांतनु का लोकेशन आपके साथ शेयर हो जाएगा, यानी शांतनु का लोकेशन मेरे साथ शेयर हो जाएगा। और यहाँ पे नीचे में देख पा रहे हैं आप मेरा लोकेशन शांतनु कब तक देख पाएगा, फोर आवर्स के लिए देख पाएगा।
अगर आपको लोकेशन ऑफ करना है तो, तो यहाँ पे स्टॉप बटन दिया हुआ है, आप स्टॉप दबाते ही इनका साथ location sharing, इनके साथ location sharing बंद हो जाएगा। इसके ऊपर टैप करने से देखिए add to home screen, remove from list, block आप कर सकते हो। इसके बाद हम लोग फिर बैक पे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए एक प्लस आइकन है ऊपर की राइट साइड में, यहाँ से भी आप यहाँ पे क्विक कॉन्टैक्ट है, ये क्विक कॉन्टैक्ट से भी आप यहाँ पे भेज सकते हैं। अगर आप ऐसा चाह रहे हैं कि आपका ये लोकेशन अभी आप व्हाट्सएप, गूगल चैट या हैंगआउट या टेलीग्राम किसी में भी आप भेजोगे तो सिंपल सा बात है, आप व्हाट्सएप में भी अगर आप भेजना चाहते हो तो व्हाट्सएप के ऊपर क्लिक करते ही आपका व्हाट्सएप ओपन हो जाता है। जिस दोस्त के साथ आपको शेयर करना है उस दोस्तों का नाम आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करते ही आप जब एरो पे क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे see my real time location on maps बोल के आ जाता है और इस पे जब हम टैप करेंगे तो ये उनके पास चला गया। इस मैप के ऊपर जब भी वो क्लिक करेगा तो वो मेरा लोकेशन देख पाएगा। तो इसके साथ साथ मैं ये बोलना चाहूँगा कि आप किसी के साथ भी ये लोकेशन शेयर कर सकते हैं, आपके दोस्त के साथ, आपके फैमिली मेंबर के साथ, ताकि वो आपका लोकेशन पे ठीक से पहुंच पाए। गूगल का लोकेशन के बारे में अब नया क्या बोले, ये मैप का लोकेशन अभी बहुत तगड़ा हो चुका है और बहुत अच्छा एक्यूरेट अभी मैप बन चुका है।
तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने से जरूर लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही टेक अपडेट मेरा चैनल पे आपको मिलते रहेंगे। बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि मेरा हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।